इस वक्तक एक बड़ी खबर आ रही पाटी सेत्र से पाटी सेत्र में 2018 में शिवरात सर्कार द्वार Cyrus महा विद्यालाय संचालीत किया गया था इस महाविद्यालाई को वर्तमान में सिवरात सरकार ने बंद करने के लिए कहा गया है इस वक्त की सबसे बड़ी खबर है क्योंकि पाटी सेत्र है एक अधिवासी बाहुल्य सेत्र है यहाँ पर निवासरत आधिवासी किसान के बच्चे को उच्च शिक्षा के लिए बड़ी मसिकत करना पड़ता था उच्च शिक्षा के लिए उन्हें बड़वानी जैसे सेत्र में जाना पड़ता था जो की पाटी से 23 किलोमेटर की दूरी पर है जिनको आने जाने का खर्चा अगर उहां पे रहते हैं तो कमरा किराए ऐसी विभिन समयशा से गुजरना पड़ता था है एसी स्तिती में सिवरात सरकार ने पाटी सेत्र के लिए एक बड़ी सोगान दी थी कि पाटी सेत्र में एक महाविद्यले खोला जाए जिससे पाटी सेत्र के आदिवासी किसान के बच्चे उच्च शिक्षा ग्रान कर उच्च पत पर जाकर अच्छी पोस्ट पर रहे इसी के स ताथ इनने ये मकसद से ये कालेज का प्रारंब करा था लेकिन विगद दिनों ही मिडिया के माध्यम से उनने कहा है कि जिस कालेज में 100 विद्यारती से कम विद्यारती की अगर प्रवेशीद होती है तो उन कालेजों को बंद करने का आवन किया लेकिन पार्टी कालेज में वर्तमान में 138 विद्यारती प्रवेसी थे जो की शिवरा सरकार के जो बताये गए आकड़े से उपर है अगर कहा जाए तो ये कालेज बंद नहीं होना चाहिए इस संबंद में सेत्र के लोग और प्राचारियन सहित अन्य जो इस्थाइन लोगे इनका क्या मुद्दा है और क्या कहना चाहते हैं हमने सभी लोगों से चर्चा की सभी का यही कहना है कि पार्टी सेत्र में अगर कालेज बंद होती है तो इन विभीन परिस्तितितियों से इन लोगों को गुजरना पड़ेगा जी जानना चाहेंगे ह गई अभी वैसे तो हमारे पास इसी कोई सुष्णा नहीं है बाकि मिडिया के माध्यम से सुनने में आ रहा है कि जो कॉलेज बंद हो रही है उसमे पार्टी का नाम भी आपके माध्यम से सुनने में आ रहा है एदि एसा होता है तो हम हमारे केंजतित मंत्रिया आदरणी ul dτικ पटेल राज्यसावा सांसा सुमेर सिंग सोलंगी जी एवं गजन पटेल जी है इनसे जाके चर्चा करेंगे कि पार्टी जो कालेज चल रही है जो कि आदिवाशी पिछड़ा वर्ग के कारण यहां माननी शिवरा सिंग जी ने गोशना पर खोली दी चुकि ऐसा सुनने में आ में प्रकासित हो रही है वही जी शूचना हमारे पास भी है विभाग से AD स्थर पर या कमिस्नर कारेले के स्थर पर कोई भी अधिकारिक सूचना हमको अभी तक प्राप्ट नहीं क्योंकि 2018 से अपना कालेश सुर हुआ था तो 2018 में 1st year, 2nd year अभी वरतमान में मतलब पहली बेच अपनी final year की अब निकलेगी और विगत वर्स अपन ने जो है राज्यस विभाग से 4 हेक्टेर जैमीन का आवंटर हो चुका है देरवालिया रोड पर और भवन निर्मान के लिए विस्तरट DPR बना के भी विभाग को भेजी जा चुकी है वरतमान में बच्चे को किस परकाद पड़ाई जा रहा है वरतमान में विभाग के निर्देशों के अनुसार महाविद्याला इस तर पर आन्डाइन कफ़ाओं का संचलन किया जा रहा है और राज्यस तर से जो है दूरदर्थन मद्द्रदेश पर भी वीडियो लेक्च्यर्स का सबसे बड़ी खबर आज पार्टी के सामधा एक स्वास्त केंद्र से आ रही है जहां पर एक साथ नो लोगों की कोरोना पो यूट्यू रिपोर्ट आई है कल और आज दो दिन मिलाकर पांच सामधा एक स्वास्त केंद्र में पदस्त पांच कर्मी सहीत चार अन्य लोगों की रिपोर्ट कोरोना पोजिट्यू आई है इस संबंदो में हम हमारे सामधा एक स्वास्त केंद्र के बियोमों से चर्चा करेंगे बुद्ग बुद्ग में और अपने स्वास्त विभाग है, जिम्मेदार विभाग माना जाता है, एक साथ इतने कर्मियों का कर रहा हैं तो जो भी पॉजिटिव आते हैं तो वह जेकर लाएंगे फिलाल सार उनको स्वास्ते की द्रश्टे से उनको हों कॉरॉंटाइन क्या गया है और किसा क्या उनका फिलाल प्रग्रिया करवाई जारी है जो पांच लोग पॉजिटिव आये हैं स्वासे वर्से उनका डेली टेंपरेचर और एस्टी लेवल चेक किया जा रहा है और मेडिसिन लगातार दी जा रही होंने और हों कॉरॉंटाइन क्या गया है क्यों के लिए होस्टल में आने जाने के लिए मास्क करना अनिवाअगर कर दिया था है और कर दि रहे हैं बहुत बहुत धन्यवाई सब्सक्राइब जोनने के लिए झाल झाल झाल